कि पिछली क्लास में हम आपको केस्ट सीरीज के बारे में बता रहे थे और कि एसे के बारे में हमने बताया कि किस टाइप का एसे बनता है और उसको समझना पहले जरूरी है अधर वाई आप एसे में कुछ लिख नहीं पाएंगे लिखेंगे तो डिरेक्शन गलत हो जाएगा पूछ कुछ रहा आप समझ कुछ रहें लिख कुछ रहें अजर आप समझ भी गए तो यह बड़ा चुनोती पूर्ण है कि आप उसको सही स्पीरिट में समझे की नहीं समझे तो एक तर्म हमें नया मिला कि किसी PCS के एक्जाम में आया था यह हिंदू एकलोजी हिंदू ग्रोफ रेट आप सुने होंगे एकनोमिक्स में यह जोगरफी में हैं इकलोजी का मतलब तो आप जानते हैं कि जिस एको सिस्टम में और्गिनिजम अपने बाकी और्गिनिजम के साथ मिल जुलकर और रिलेट होकर के अपना जीवन यापन करता है उसको एकलोजी कहते हैं है कि नहीं है पारिस्तितिक तंत्र एक दूसरे को पर निर्भरता होती ह सारी जीवों की अगर उसमें इम्बाइलेसिंग हुआ जैसे मेडागास्कर में वह लुए खोटा बंदर शैपिलियन की कि जो पिद्धमानता वो धिरे-धिरे बिलप्ति होने के कगार पे एकलोजिकल इम्बैलेंस हो रहा है एकलोजिकल बैलेंस इम्बैलेंस क्यों होगा जब जो जब आप पारिस्थितिक तंत्र में उन सब की भूमिका को आप अस्पस्ट नहीं करेंगे और एक दूसरे पर निर्भरता को अगर आप नहीं बनाए रखेंगे तो इकलोजी जो है पारिस्थितिक तंत्र गड़बड होने लगेगे हिंदू का मतलब आप जानते ही है हिंदू इकलोजी यह बताता है कि पारिस्थितिक तंत्र को पर्यावरण को किस तरीके से मजबूत करना है किस तरीके से उसको स्ट्रॉण बनाना है जिससे और्गनीजम की जो विलुपति करन है या किसी का एक्सेस होना है वो सब बैलेंस रहे अब आप समझिए कि ज़्यादा जीव जन्तु वहाँ हो जाएंगे अब उसको खाने वाला कोई और नहीं होगा तो उसकी तादात कितनी हो जाएगी और human settlement जहां पर है उसके साथ अगर imbalancing होता है तो सोचिए human being की क्या दसा होगी कि मच्छर इतना पनफ जना उसको खाने वाला कोई और न हो लारव इतना पनफ जना जिसको खाने वाला कोई और जीव न ऐसोचुए कि क्या इस्थिति होगी आपके रहने की घरों में मच्छर मख्य और घ्रोSir अगर जादा हो जाएं तो आपको रहना मुस्किल कर देगा तो इस बैलंसिंग ऑफ इको सिस्टम भाई भाई फुड चेंड एक दूसरे को सब खाते हैं एक को खाता है बी को खाता है से डी को खाता है तो यह सिस्टम जरूरी है और हिंदु इकलोजी का मतलब क्या है कि एकलोजी के लिए फेत्र में जो जो चीजे हैं जैसे पेड़ है पौधे हैं को टेमक बड़े फूल है को कोई जीव जन्तु है कि अ है कि नहीं कि और पानी है अ कि आकास हिती जल पावक गगन समीरा हवा आग हिती जल पावक गगन समीरा हिती हो गया अच्छा वास्मान और उसके बीच जो प्रिथवी का जो मिलंग बिंदु दिखाते हैं प्रिथवी और काम को जो दिखता है न सुरज डुबते हुए अब आप समझ गया हिंदु इकलोजी क्या है कि हिंदु धर्म की माननेताओं का जो बैज्ञानी का आधार है उस आधार को मान करके और गिनिजम को सिस्टम में परिस्टिक तंत्र के और गिनिजम को जीव जन्तिवों को किसी भी तरीचे से नस्ट न करना है कि टुकरकर देंगे कुरा बैलेंस्टों का खराब हो जएगा अगर बैलेंसिंग पर और यह मत्छर मुंझळी हो जाएंग इतने घर में कि आप उसको पीपल की पूजा तुलसी की पूजा कि सब क्या है हिंदु एकलावजी में मान्नताएं इसको दी गई है कि यह हमारे लिए जो है है और इनका बैग्यानिक आधार है जैसे कि छिती जल पावक गगन समीरा पंच तत्तु से बना सरीरा हम लोग पानी की पूजा करते हैं आकास क आपको ही समझ मागया कि हिंदु रिचुवल्स में जो चीजें दी हुई है जिससे पारेस्थितिक संत्र जो है संतुलित रहता है उस एक्टिवीटीज को करना हिंदु एकलावजी कहलाता है मतलब कि हिंदु धर्म की मान्नताओं को आधार बनाके उसका बहवारिक जिससे की पारेस्थितिक संतुलन बना रहे है देट इस पॉल्ड हिंदु एकलोजी इससे रिलेटेड एक टर्म और ध्यान आ रहा है प्रोटेस्टेंट इथिक सेंदे स्पिरिट अब कैपिटलीज जो डिफरेंट टाइप के धर्म है जिसे प्रोटेस्टेंट धर्म है वो ब्रोटेस्टेंटि इन उसमें यह लिखा हुआ कि एक पईशा दे प्रोटेस्टेंट इतिक संडेश प्रॉड्व का तो उनके धर्म में देखिए क्या चीज़े लिखी हुई है खाली पुंजी बात पैसा कमाना हमारे हिंदु धर्म में क्या लिखा है सुबह उटके धर्ती को प्रणाम करो नहाते समय जल दो सुर्ज को आए वायु देवता को भी पूजा करो तो हमारे हैं च्छिती जल पावक गगन समीरा जो है यह हमको यह शिक्षा देता है कि हम अपने परजावरण प्रण पी रक्षा अपने माननेताओं के साथ कर देते हैं कि उसी तरीके से इसमें जो जीव जन्तु हैं आपने देखा होगा मैक्सिमम लोग जो है साकाहारी है तो ज्यादा से ज्यादा लोग मांकाहारी ना बने जिसे उनका पसुपक्षियों का भी जीवन बचा रहे इसके लिए तमाम आंदोलन चलता रहता है सुधार सोसल रिफॉ कीज़े है जो हिंदु धर्म में की जाती है आम जन्मानस के द्वारा उन कर्म कांडों करते हुए को ठीक रखना संतुलित रखना इसको बोलते हैं हिंदु एकलाउजी अब आप समझ गए बहुत प्यारा सा सब्द है लग रहा कि कोई नया टर्म है नया टर्म नहीं पूरा प्रचलन में अब आया है और इस हिंदु एकलाउजी पे अमेरिका में येल इनवर्सिटी में पूरा रिसर्च पेपर चल रहा है अब देखिए इंडिया में भले इसको कोई चर्चा ना करें अमेरिका के येल इनवर्सिटी में इसको पूरी जो रिसर्च तीम बैठी